हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल नर्सिंग अड्डा में। उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। Bihar paramedical examination date release होने के बाद काफ़ी बच्चे यहाँ पे उत्साह हो चुके हैं, काफ़ी बच्चे टेंस्ड भी हैं क्योंकि उनका प्रिपरेशन अच्छी तरह से नहीं हो पाया। तो आप लोगों को यहाँ पे टेंशन नहीं होना है क्योंकि आप लोगों के लिए यहाँ पे नर्सिंग अड्डा पे प्ले लिस्ट बना दिया गया है हर एक सब्जेक्ट का। अगर आप लोगों की किसी भी टॉपिक, किसी भी सब्जेक्ट में कोई भी टॉपिक यहाँ पे कवर नहीं हुई है तो आप लोग वहाँ पे जाकर प्लेलिस्ट में आप लोग उस टॉपिक को यहाँ पे कवर कर सकते हैं। आप लोगों को कोई भी परेशानियाँ यहाँ पे नहीं होगी, आप लोगों को ज़रूर गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगी दोस्तों, अगर आप लोग अच्छी से अगर इस टॉपिक को कवर कर लेते हैं। अदरवाइज़ अगर आप लोगों की टॉपिक कवर हो चुकी है तो आप लोग एक बार रिवीजन अवश्य कर लीजिएगा, ठीक है, आपके लिए ही अच्छा रहेगा यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे चलिए हम लोग बढ़ते हैं। आज की इस वीडियो में मैं कुछ आप लोगों को इम्पोर्टेंट जानकारियाँ यहाँ पे देने वाला हूँ। क्या देने वाला हूँ तो जैसा कि आप सभी थंबनेल को तो देखकर पता लगा ही लिए होंगे कि मैं आप लोगों को क्या बताने वाला हूँ। हाँ जी, तो यहाँ पे देखिए, इन दिनों काफ़ी बच्चों के द्वारा एक मैसेज किया गया था कि सर एग्जामिनेशन के समय डॉक्यूमेंट्स कौन सी लगेगी, इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स क्या हम लोगों को लेकर जानी है, ठीक है। फिर उसके बाद एग्जामिनेशन सेंटर कितना दूर रहेगा, ये भी प्रश्न काफ़ी विद्यार्थियों के द्वारा पूछा गया, क्योंकि यहाँ पे जो भी डिस्ट्रिक्ट से आप लोग बिलोंग करते हैं तो एग्जामिनेशन सेंटर आप लोगों को कितना दूर जा सकता है, कितना दूर नहीं जाएगा, इस चीज़ को भी मैं यहाँ पे कवर आप लोगों को करूँगा, ठीक है। और उसके बाद एग्जामिनेशन जो भी डेट रिलीज़ की गई है, जो भी यहाँ पे आप लोगों को डेट बताई गई है, और उसके बाद एडमिट कार्ड की जो भी डेट आप लोगों को बताई गई है, इस चीज़ को लेकर भी कन्फ्यूज़न है बच्चे की क्या इसका डेट एक्सटेंड होगा। तो नहीं जी, इसका डेट एक्सटेंड नहीं होगा, मैं आपको वो भी जानकारियाँ यहाँ पे दूंगा, ठीक है। सो चलिए वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी विद्यार्थियों से रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग हमारे चैनल पे नए हो, पहली बार हो, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को हिट कीजिए। तो आइए यहाँ पे देखिए, इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स की अगर बात किया जाए तो इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स में आपकी यहाँ पे फर्स्ट में तो आपकी सबसे पहले हो जाएगी एडमिट कार्ड, ठीक है। और एडमिट कार्ड आप लोग इसे डाउनलोड करेंगे, जो भी आप लोगों की एडमिट कार्ड डेट रिलीज़ करने की जो भी नोटिस में बताया गया उस दिन आप लोगों की एनी हाउ एडमिट कार्ड आ जाएगी, ठीक है। तो उस दिन आप लोग एडमिट कार्ड निकाल कर और कैसी तो कलर प्रिंट एडमिट कार्ड आप लोग इसे निकालिएगा दोस्तों, ठीक है। फिर उसके बाद लोगों की क्या यहाँ पे रहेगी, तो जो भी आप लोगों को सेंटर अलॉट होगा वहाँ पे आपसे आईडी प्रूफ मांगा जाएगा। हाँ जी, यानी आप लोगों की एंट्री होने के पहले आपसे आईडी प्रूफ यहाँ पे मांगा जाएगा। अगर आप लोगों के पास आईडी प्रूफ नहीं होगी तो आप लोगों को एंट्री नहीं करने दिया जाएगा। तो आईडी प्रूफ में आप लोग क्या लीजिएगा, तो अपना आधार कार्ड, ठीक है, आधार कार्ड, और नहीं तो पैन कार्ड अवश्य आप लोग यहाँ पे लेकर जाइएगा, ठीक है। तो एग्ज़ाम हॉल में, ठीक है, एग्ज़ाम हॉल में प्रवेश करने के पहले आपसे ये दोनों डॉक्यूमेंट्स, एडमिट कार्ड और आईडी प्रूफ आपसे ज़रूर मांगा जाएगा, ठीक है। तो ये दोनों आप लोग अवश्य ले लीजिएगा। फिर उसके बाद आपसे और कोई डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे रिक्वायर्ड नहीं की गई है, ठीक है। लेकिन हाँ, आप लोगों को मैं अलर्ट कर देना चाहूँगा कि इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस आप लोग लेकर दोस्तों एग्ज़ाम हॉल में प्रवेश ना करें, ठीक है। यहाँ पे कई विद्यार्थी कन्फ्यूज़न में थे, काफ़ी उनके द्वारा पूछा गया था कि सर क्या बहुत दूर हम लोगों को एग्जामिनेशन सेंटर दे देगा? तो नहीं जी, आप लोगों की एग्जामिनेशन सेंटर जो भी है दूर नहीं दी जाएगी। डेढ़ सौ से दो सौ किलोमीटर के अंदर में ही आपकी यहाँ पे एग्जामिनेशन सेंटर अलॉट की जाएगी, ठीक है। इस चीज़ को भी आप लोग यहाँ पे क्लियर हो चुके हैं, तो आप लोग इसे भी देख लीजिएगा। और अगर बात आती है कि नोटिस के अकॉर्डिंग जो भी आप लोगों की यहाँ पे डेट को घोषित किया गया है, यानी एडमिट कार्ड, एडमिट कार्ड आप लोगों की उनतीस छः दो हज़ार बाईस को आ जाएगी, ठीक है। और फिर उसके बाद जो भी एग्जामिनेशन डेट का यहाँ पे डेट बताई गई है आप लोगों की, यानी दस सात दो हज़ार बाईस, तो उसी दिन क्या ली जाएगी। हाँ जी, जो भी डेट आपकी एडमिट कार्ड और जो भी एग्जामिनेशन डेट की डेट को बताया गया है, उसी दिन आप लोगों की एडमिट कार्ड और एग्जामिनेशन भी उसी दिन होगा, ठीक है। तो इस चीज़ को भी लेकर आप लोग डाउट मन में ना रखें, अपनी तैयारी अच्छी से कीजिए दोस्तों, ठीक है। क्योंकि दस तारीख को एनी how नोटिस के अकॉर्डिंग आपकी एग्ज़ाम को ले लिया जाएगा। अगर एडमिट कार्ड उनतीस तारीख को पब्लिक कर दी जाती है तो एग्ज़ाम भी उसी दिन आपकी हो जाएगी। अगर एडमिट कार्ड की डेट को एक्सटेंड किया जाएगा तो एग्ज़ाम डेट भी एक्सटेंड में भी हो सकता है, लेकिन चांसेस बहुत ही कम है, ठीक है। Bihar polytechnic, Bihar paramedical, Bihar paramedical matrix और आपके Bihar paramedical, ठीक है, इन चारों का एग्ज़ाम आप लोगों की दस तारीख को कंडक्ट करवा लिया जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो आप लोग यहाँ पे प्रिपरेशन को बहुत ही अच्छी तरह से आप लोग कीजिए, क्योंकि आपके पास बहुत ही कम समय है। और जैसा कि आप लोगों को बता दिया गया है कि आप लोग को प्लेलिस्ट प्रोवाइड करा दी गई है, तो आप लोग वहाँ जाकर आप लोग सारे सब्जेक्ट के प्रिपरेशन भी कर सकते हैं। तो आई होप आप लोगों को यह जानकारी अच्छी लगी होगी। तो आज की वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। उम्मीद है आप सभी को यह जानकारी अच्छी लगी होगी। तो चलिए फिर ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ मिलूंगा एक नई वीडियो में। जब तक के लिए वंदे मातरम।